दोस्तों कैसे हैं आप सब, स्वागत है आप सबका फिर से एक न्यू वैकेंसी के साथ। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं junior engineer पोस्ट के लिए वैकेंसी आई हुई है। यहाँ पर Diploma वाले अप्लाई कर सकते हैं। अगर हम बात करें आपकी एलिजिबल ब्रांचों की तो यहाँ पर सिविल, इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल इंजीनियर्स के लिए वैकेंसी रहने वाली है। फ्रेशर्स एलिजिबल हैं और ऑल ओवर इंडिया के कैंडिडेट यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। और क्या बताया गया है इनके ऑफिशियल नोटिस में, उसमें आगे जाने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक और यूट्यूब पर सबसे ज़्यादा जॉब्स अपडेट पाने के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, ताकि सिविल इंजीनियरिंग से संबंधित किसी भी लेटेस्ट जॉब का अपडेट आपसे मिस ना हो। और आप प्रीमियम टाइप जॉब्स के लिए हमारे टेलीग्राम चैनल और व्हाट्सएप ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। हम हैं इनके ऑफिशियल नोटिस पर। नोटिस आपका All India Institute of Medical Science New Delhi की तरफ से जारी किया गया है। यहाँ पर आपकी काफ़ी पोजीशंस के लिए वैकेंसी है। आप लोगों के लिए यहाँ पर परमानेंट जॉब निकाली गई है। कुछ पोस्टों का जो है सिलेक्शन प्रोसेस आपका डायरेक्ट इंटरव्यू के आधार पर रहेगा और कुछ पोस्टों में यहाँ पर आपका सीबीटी एग्जाम कंडक्ट कराया जाएगा। तो सबसे पहले जो अपने काम की पोस्ट है वो यहाँ पर रहने वाली है junior engineer एयर कंडीशनिंग और रेफ्रिजरेशन के लिए। पे मैट्रिक्स लेवल यहाँ पर आपका सिक्स रहेगा। सैलरी आपकी वही चालीस हज़ार रुपये से लेकर पैंतालीस हज़ार रुपये प्रतिमंथ तक रहने वाली है। यहाँ पर आपसे तीन साल का Diploma मांगा गया है इन मैकेनिकल इंजीनियरिंग में। इसके साथ में जो है आपके पास कोर्स होना चाहिए रेफ्रिजरेशन एंड एयर कंडीशनिंग का किसी भी पॉलिटेक्निक इंस्टीट्यूट से। अगर आप फ्रेशर हैं तो भी अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपके पास एक्सपीरियंस है एयर कंडीशनिंग या फिर रेफ्रिजरेशन वर्क का तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। और नोट में करके आपको दिया है applicant holding higher degree A M I E can also apply, यानी अगर आपने बी बी टेक भी किया हुआ है Diploma के बाद तो भी आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। और ये आपकी ग्रुप बी की पोस्ट है। मैक्सिमम एज लिमिट यहाँ पर आपकी तीस साल रहने वाली है और सिलेक्शन प्रोसेस यहाँ पर आपका सीबीटी के आधार पर रहेगा। नेक्स्ट वैकेंसी आपकी रहने वाली है junior engineer civil के लिए। पे मैट्रिक्स यहाँ पर भी आपका लेवल सिक्स का है। यहाँ पर भी आपसे तीन साल का Diploma मांगा गया है इन सिविल इंजीनियरिंग में। फ्रेशर्स एलिजिबल है। अगर आपके पास कुछ एक्सपीरियंस है तो भी आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। बाकी यहाँ पर भी आपका सारा सेम रहने वाला है। ग्रुप बी की आपकी पोस्ट है। मैक्सिमम एज लिमिट यहाँ पर आपकी तीस साल है और सिलेक्शन प्रोसेस यहाँ पर आपका सीबीटी के आधार पर रहने वाला है। नेक्स्ट वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है junior engineer इलेक्ट्रिकल के लिए। पे लेवल आपका सेम है, तीन साल का आपसे Diploma मांगा गया है इन इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में। अगर आपके पास एक्सपीरियंस है इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग वर्क का या फिर अगर आप फ्रेशर भी हैं तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपने बी बी टेक किया है इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग से तो भी आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं।
और सैलरी के साथ साथ में यहाँ पर आपको जो है सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा जितने भी अलाउंस प्रोवाइड किए जाते हैं वो भी आपको यहाँ पर मिलने वाले हैं। अब बात कर लेते हैं हाउ टू अप्लाई, आप इसके लिए अप्लाई कैसे कर सकते हैं। तो ये रही इनकी ऑफिशियल साइट, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। ऑनलाइन एप्लीकेशन आपके शुरू होंगे 19 नवंबर से और लास्ट डेट यहाँ पर आपकी 19 दिसंबर रहने वाली है। शाम के 5 बजे से पहले पहले आप लोग इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं आपकी एप्लीकेशन फ़ी के बारे में। तो यहाँ पर जनरल ओबीसी कैंडिडेट के लिए एप्लीकेशन फ़ी आपकी रहेगी तीन हज़ार रुपये, एस सी एस टी और ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट के लिए चौबीस सौ रुपये और पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट के लिए यहाँ पर कोई भी एप्लीकेशन फ़ी नहीं रहने वाली है। एप्लीकेशन फ़ी आप ऑनलाइन पे कर सकते हैं। और इसी के साथ आपको यहाँ पर अलग अलग कैटेगरी के हिसाब से एज रिलैक्सेशन भी मिल जाएगा। और सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में यहाँ पर आपको बताया है कि आपकी जितनी भी ग्रुप ए की पोस्टें हैं सीरियल नंबर एक से लेकर नौ तक, उनमें सिलेक्शन प्रोसेस आपका डायरेक्ट इंटरव्यू के आधार पर रहने वाला है। और आपकी जितनी भी पोस्ट है ग्रुप बी और ग्रुप सी की हैं सीरियल नंबर दस से लेकर तैंतीस तक, वहाँ पर जो है आपका ऑनलाइन सीबीटी एग्ज़ाम कराया जाएगा। एडमिट कार्ड के बारे में इन्होंने बताया है कि एडमिट कार्ड जो है इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर ही पब्लिश किया जाएगा। तो जिन भी दोस्तों ने हमारे Diploma या फिर बी बी टेक किया है सिविल, इलेक्ट्रिकल या फिर मैकेनिकल इंजीनियरिंग से, अगर आप इसके लिए इंटरेस्टेड होते हैं, एलिजिबल होते हैं, हालांकि एप्लीकेशन फ़ी यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा है, आप अपने हिसाब से देख लीजिए, तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका थैंक यू, शुक्रिया। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सिविल इंजीनियरिंग के सबसे ज़्यादा जॉब्स अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।